दोस्तों स्वागत है आपका Insight knowledge की एक और नई वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम दो काफी बड़ी खबरों के ऊपर बात करने वाले हैं, जिसमें हमारी पहली खबर चीन से निकलकर सामने आ रही है, जहां पर भारत ने काफी बड़ा बैन चीन के ऊपर ठोक दिया है। बाकायदा चीन ने रिक्वेस्ट की थी भारत से इस प्रोडक्ट को मंगाने की, लेकिन भारत ने उसके बावजूद चीन को ठेंगा दिखाते हुए ये बैन ठोका है। इसके बारे में इस वीडियो में हम डिटेल में बात करेंगे। इसके अलावा हमारी दूसरी खबर कतर से निकलकर सामने आ रही है, जिससे हमारे रिश्ते पिछले काफी समय से खराब चल रहे थे, लेकिन अब वापस से भारत और कतर के रिलेशन पटरी पर आते हुए दिखाई दे रहे हैं। और इसी के तहत कतर भारत से अब तक की सबसे बड़ी डील साइन करने जा रहा है, जो कि 2050 तक भारत की एनर्जी जरूरत को पूरा करने के लिए एक माइलस्टोन साबित होगा। जानेंगे इस खबर के बारे में भी डिटेल में, इसीलिए वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। साथ ही अगर आपको World affairs से जुड़े ऐसे टॉपिक में इंटरेस्ट है तो नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन को प्रेस कर बेल आइकन को जरूर दबा ले, जिससे हमारी डेली वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए बिना समय गवाए अब स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। दरअसल दोस्तों, जब से भारत और चीन के बीच में सीमा पर विवाद बढ़ा है, तभी से भारत चीन से अपनी दूरी बनाने में लगा हुआ है और धीरे धीरे करके चीनी प्रोडक्ट और चीनी ऐप वगैरह पर बैन वगैरह लगाकर इसे भारत से बाहर कर रहा है। इसी के तहत भारत ने अब आयरन के एक्सपोर्ट पर भी बैन लगा दिया है। दरअसल भारत की खनन कंपनी NMDC ने भारत सरकार से ये अनुरोध किया था कि वह अपने लोहे को चीन के व्यापारियों को बेचना चाहती है और इसके लिए चीन ने भारत से रिक्वेस्ट की थी, लेकिन भारत सरकार ने इस रिक्वेस्ट को रिजेक्ट करते हुए कहा है कि NMDC को भारत में ही अपने लोहे को बेचने पर ध्यान देना चाहिए, बजाय कि चीन को भेजने के। यानी कि सरकार ने साफ कहा है कि चीन के बजाय या तो आप घरेलू Market में अपने लोहे को बेचे या फिर किसी अन्य देश को इसे बेचे। अब दोस्तों आपके मन में ये सवाल आ रहा होगा कि इससे इतना बड़ा क्या इंपैक्ट पड़ेगा चीन के ऊपर इस बैन से, क्योंकि वह तो किसी भी देश से लोहा खरीद सकता है। तो अब हम आपको बताते हैं कि इसका कितना बड़ा इंपैक्ट चीन के ऊपर पड़ने वाला है। दरअसल दोस्तों, लोहा शिपमेंट में 80% की हिस्सेदारी चीन की है, यानी कि भारत से 80% लोहा निर्यात होता है चीन में। यह एक काफी बड़ा आंकड़ा है, यानी कि इससे साफ पता लगता है कि चीन की निर्भरता भारत के ऊपर काफी ज्यादा है। वहीं लोहा किसी भी देश की अर्थव्यवस्था में एक काफी बड़ा योगदान देता है, क्योंकि इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट में इसका काफी अहम रोल है। वहीं पर दोस्तों इसमें हम जिस लोहे की बात कर रहे हैं ये निम्न श्रेणी का लोहा होता है, जिसमें लोह सामग्री 58% से कम है। वहीं मांग बढ़ने और स्टील निर्यात बढ़ने से 2023 में चीन का लोह आयात 1.18 बिलियन मैट्रिक टन पहुंच गया था। इन आंकड़ों से साफ पता लगता है कि कितनी ज्यादा डिपेंडेंसी भारत के ऊपर थी चीन की, जिसको भारत ने एक तगड़ा झटका दिया है और चीन की सभी रिक्वेस्ट को कैंसिल करते हुए ये बैन भारत सरकार द्वारा ठोका गया है।
ये कोई पहली बार नहीं है जब भारत ने चीन के ऊपर इस तरह के बैन ठोका हो। इससे पहले भी भारत ने चीन के ऐप हो या कई तरह के कमोडिटी पर बैन लगाया था। आप में से काफी सारे लोगों का ये सवाल होगा कि ये बैन भारत ने पहले क्यों नहीं लगाया, तो उसके पीछे का रीजन यह है कि भारत सारा व्यापार चीन से एकदम से बंद नहीं कर सकता, क्योंकि भारत भी चीन के ऊपर काफी ज्यादा डिपेंडेंट है। इसीलिए भारत जिन चीजों में आत्मनिर्भर बन रहा है और जिस चीजों के चीन के अलावा खरीदार मिल रहे हैं या फिर चीन के अलावा Market मिल रहा है, भारत उन्हीं प्रोडक्ट पर बैन लगा रहा है। तो इसके पीछे का सिंपल सा आंसर यही है। भारत द्वारा लगाए गए इस बैन पर अपनी राय कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। फिलहाल बढ़ते हमारी दूसरी खबर की तरफ। ये खबर हमारी कतर को लेकर है, जिसके साथ भारत का पिछले कुछ महीनों से भारतीय नौसेना के पूर्व अधिकारियों को फांसी की सजा सुनाए जाने के ऊपर विवाद चल रहा था। हालांकि इस फांसी पर तो रोक लगा दी गई है, लेकिन अभी भी भारतीय नौसैनिक अधिकारी कतर की जेल में है। हालांकि भारत और कतर के बीच में रिलेशन पहले से बेहतर हुए हैं और दोनों ही देश रिश्तों को सामान्य करने में जुटे हुए हैं, जिसके तहत हमने काफी सारी डील भारत और कतर के बीच होती हुई भी देखी है। और इन सब की शुरुआत हुई थी COP28 में भारत के प्रधानमंत्री और कतर के अमीर के बीच हुई मीटिंग के बाद। उसके बाद से ही दोनों देश काफी ज्यादा करीब आ गए। वहीं अब खबर निकलकर सामने आ रही है कि भारत अपनी LNG जरूरत को 3 गुना तक बढ़ाने वाला है। आपको पता ही है कि LNG को लेकर भारत काफी ज्यादा कतर के ऊपर डिपेंडेंट है और अपनी जरूरत का तकरीबन 50% से ज्यादा LNG को भारत कतर से ही मंगाता है। यानी कि भारत काफी बड़ा खरीदार है कतर की LNG का और कतर अपने इतने बड़े Market को अपने हाथ से जाने नहीं देना चाहता। यही कारण है कि जनवरी में या फिर फरवरी के फर्स्ट वीक में भारत और कतर के बीच में एक लॉन्ग टर्म LNG को लेकर डील साइन होने वाली है। भारत ने ऑलरेडी कतर के साथ 2028 तक की एक डील साइन कर रखी है, जिसके तहत कतर भारत को LNG provide करेगा। वहीं पर इस नई डील के तहत भारत तकरीबन 2050 तक की LNG supply करने की गारंटी कतर भारत को देगा। वहीं इस नई डील के तहत काफी डिस्काउंट में LNG Qatar Bharat को सप्लाई करेगा और ऐसा बताया जा रहा है कि चीन और बांग्लादेश को जो LNG Qatar supply कर रहा है उससे भी कई गुना ज्यादा सस्ती LNG Bharat को प्रोवाइड करेगा, क्योंकि भारत न सिर्फ एक बहुत बड़ा ग्राहक है कतर की LNG का, बल्कि एक काफी बड़ी डील भी तकरीबन 20 से 30 सालों की साइन कर रहा है भारत कतर से। यही कारण है कि कतर इतना बड़ा ऑफर भारत को दे रहा है। बहरहाल दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। इन दोनों ही विषय के ऊपर आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइएगा। साथ ही अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके हमारी आने वाली डेली ऐसी वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल नोटिफिकेशन अवश्य दबा लें। फिर मिलेंगे ऐसी एक नई वीडियो के साथ। धन्यवाद। जय हिंद।